हेलो दोस्तों, welcome to GearFliQ. Pulsar N160 launch हो चुकी है, लेकिन Pulsar NS160 भी है, ये डिसकंटिन्यू नहीं हुई है। N160 और NS160 ये दोनों ही पल्सर फैमिली की बाइक्स हैं और ये दोनों ही शोरूम्स में अवेलेबल हैं। तो आपको इन दोनों में से कौन सी खरीदनी चाहिए, ये कंफ्यूजन ज़रूर आपके मन में होगा। तो चलिए इस कंफ्यूजन को थोड़ा दूर कर देते हैं। ये देखते हैं इस वीडियो में कि इन दोनों बाइक्स में फ़र्क क्या है और आपके लिए कौन सी ज़्यादा सूटेबल है। तो सब्सक्राइब पहले कर लीजिए GearFliQ को, क्योंकि ऑथेंटिक और जेन्युइन रिव्यूज़ आपको यहीं मिलेंगे। Pulsar NS160 जो है ये 2017 में लॉन्च हुई थी एंड 2022 में आई है N160। तो ऐसा फ़र्क क्यों है? सेम कैपेसिटी की बाइक, लेकिन डिफरेंस इनमें काफ़ी है। अब देखने में अगर हम बात करें लुक्स में, तो मेरे हिसाब से NS160 अब भी बहुत ही मॉडर्न लगती है। जो उसकी ओवरऑल स्टाइलिंग है ये बहुत ही डायनेमिक है, बहुत ही अग्रेसिव है एंड it looks better. अगर मैं अपना ओपिनियन दूं तो N160 और NS160 में से मुझे NS का लुक जो है वो ज़्यादा पसंद आता है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि N160 दिखने में ख़राब है, is a decent looking bike, लेकिन फिर भी एक एज जो है ये NS160 को मिलता है। अब अगर इंजन की भी बात करें तो यहाँ पे भी आपको डिफरेंस दिखाई देगा। दोनों ही 160cc के इंजन है, लेकिन NS160 जो है इसमें 4 वाल्व्स आते हैं एज अपोज टू N160 जिसमें 2 वाल्व्स आते हैं। पावर फिगर्स में भी आपको डिफरेंस यहाँ पे दिखाई देता है। NS160 में आपको पावर थोड़ा ज़्यादा मिलता है which is 17.2 PS जो 9000 RPM पे आता है, जबकि N160 में आपको 16 PS का पावर मिलता है जो 8750 RPM पे आता है, यानी थोड़े लोअर RPM पे इसका पीक पावर प्रोड्यूस होता है। टॉर्क की भी बात करें तो टॉर्क के फिगर्स दोनों के भले ही सिमिलर हैं, 14.6 NS के और 14.7 N160 के, लेकिन NS160 में ये टॉर्क आपको हायर RPM पे प्रोड्यूस होता है जो 7250 RPM है, जबकि N160 में 14.7 NM का टॉर्क आपको 6500 RPM पे मिलता है, यानी जो पीक टॉर्क है थोड़े लोअर RPM पे मिलता है। इसका ये मतलब है कि आपको अगर ज़्यादा टॉर्क चाहिए तो आपको इंजन को ज़्यादा रेव करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, एक लोअर RPM पे आपको ये पीक टॉर्क मिल जाता है। तो डेली राइडिंग के लिए या सिटी राइडिंग के लिए N160 ज़्यादा सूटेबल है as compare to the N160। अब हैंडलिंग की अगर बात करें तो ओवरऑल जो वेट है दोनों मोटरसाइकिल्स का ये सिमिलर है, लेकिन NS160 जो है ये N160 से थोड़ी सी हल्की है, अबाउट 3 kgs का वेट कम है। 151 kgs weight NS160 का है, जबकि N160 का 154 kgs है for the dual channel ABS। अब ये भी एक फ़र्क है जिसके बारे में मैं आगे बताऊंगा, लेकिन हैंडलिंग की अगर बात करें तो मेरे हिसाब से N160 की ओवरऑल हैंडलिंग ज़्यादा अच्छी है। जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है N160 का ये NS से ज़्यादा अच्छा है। भले ही N160 में एक सिंपलिस्टिक शैसी यूज़ की गई है, लेकिन ओवरऑल वेट डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा अच्छा है, इसलिए हैंडलिंग में या फ्लिकेबिलिटी में N160 NS से ज़्यादा बेटर है। टायर्स भी N160 के ज़्यादा ब्रॉड हैं as compare to N160।
NS160 में आपको 90-90 सेक्शन का फ्रंट टायर मिलता है, जबकि N160 में आपको 180 का फ्रंट सेक्शन का टायर मिलता है। पीछे भी 120 सेक्शन का टायर आपको NS160 में मिलता है, जबकि 130 सेक्शन टायर आपको N160 में मिलता है। फ्यूल टैंक की बात करें तो N160 का फ्यूल टैंक ज़्यादा बड़ा है। NS160 में आपको 12 लीटर्स का टैंक मिलता है, जबकि N160 में आपको 14 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलता है। दोनों ही बाइक्स में आपको फ्रंट टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और पीछे एक मोनोशॉक है। दोनों बाइक्स के व्हील बेस में भी फ़र्क है। NS160 का व्हील बेस ज़्यादा बड़ा है, 1372 mm है, जबकि N160 का 1358 mm है। ग्राउंड क्लियरेंस में भी यहाँ पे आपको फ़र्क मिलेगा। NS160 का इनफैक्ट ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा अच्छा है एट 176 mm, जबकि N160 का 165 mm है। सीट हाइट में भी आपको फ़र्क मिलेगा। NS160 जो है ये टॉलर बाइक है एट 807 mm, जबकि N160 की जो सीट हाइट है ये 795 mm है। अब एक मेजर डिफरेंस इन दोनों बाइक्स में है ब्रेक्स का। N160 का जो फ्रंट ब्रेक है ये ज़्यादा बड़ा है, 300 mm का है, जबकि NS160 का जो फ्रंट ब्रेक है ये 260 mm का है। पीछे के जो ब्रेक डिस्क हैं दोनों के सेम साइज़ के हैं। और एक मेजर डिफरेंस इन दोनों बाइक्स में ये है कि N160 में आपको डुअल चैनल ABS मिलता है, जबकि NS160 में आपको सिर्फ सिंगल चैनल ABS का ही ऑप्शन मिलता है। टेक्नोलॉजी में भले ही NS160 N160 से ज़्यादा आगे है, लेकिन प्रैक्टिकलिटी में और फीचर्स में N160 में आपको ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे। फॉर एग्जांपल जो इंस्ट्रूमेंट पैनल है ये दोनों का काफ़ी सिमिलर है, कॉम्बिनेशन है एनालॉग और डिजिटल का, लेकिन इन्फॉर्मेशन जो है आपको NS160 से ज़्यादा N160 में मिलेगी। N160 में आपको गियर पोजीशन इंडिकेटर भी मिल जाता है। ओवरऑल जो लुक है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का वो N160 का ज़्यादा मॉडर्न है, बेजल लेस भी है और इसलिए ज़्यादा क्लीन लुक है, जो रीडेबिलिटी भी है उसकी ये ज़्यादा अच्छी है। वहीं N160 में आपको LED projector की हेडलाइट मिलती है, जबकि NS160 में हेलोजन की हेडलाइट मिलती है। अब दोनों के इंजन कैपेसिटी जैसे मैंने कहा सेम है और ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है ये NS160 का ज़्यादा अच्छा है, लेकिन जैसे मैंने कहा कि राइडेबिलिटी जो है ये N160 की ज़्यादा अच्छी है। एक और जो मेजर डिफरेंस मुझे लगा वो दोनों के इंजन रिफाइनमेंट में है। अब अगर आप दोनों बाइक्स को बैक टू बैक चलाएं तो आपको महसूस होगा कि N160 का जो इंजन है ये ज़्यादा रिफाइंड है। दोनों ही इंजन्स फ्यूल इंजेक्टेड है, लेकिन जो ओवरऑल रिफाइनमेंट है ये आपको N160 में ज़्यादा मिलेगा। वाइब्रेशंस इस बाइक में आपको महसूस नहीं होंगे। मैंने काफ़ी हाई रेव भी किया इस बाइक को, अप टू 7000 RPM पे लेके गया, लेकिन इसमें आपको वाइब्रेशंस महसूस नहीं होते हैं, जबकि NS160 में आपको वाइब्रेशंस महसूस होंगे अबव 5500 और 6000 RPM। अब जहाँ तक प्राइस की बात है, दोनों ही बाइक्स की प्राइस जो है ये आइडेंटिकल है, 1.23 लैक्स एक्स शोरूम प्राइस है। N160 की जो सिंगल चैनल वेरिएंट है ये इसी प्राइस पॉइंट पे आती है और डुअल चैनल ABS के लिए आपको 1.27 लैक्स एक्स शोरूम खर्च करने पड़ेंगे। तो ये थे मेजर डिफरेंसेस इन दोनों बाइक्स के बीच। जैसे मैंने कहा कि प्राइस भले ही सेम है, लेकिन थोड़ी सी प्राइस ज़्यादा पे करने पे आपको डुअल चैनल ABS भी मिलता है। तो आप डिसाइड कीजिए आपके लिए इन दोनों बाइक्स में ज़्यादा बेटर कौन सी है। वैसे मेरी अगर रिकमेंडेशन आप माने तो मेरे हिसाब से N160 makes more sense, क्योंकि एक ज़्यादा मॉडर्न मशीन है, जो इंजन है, इसका बहुत ही रिफाइंड है। डेली राइडिंग के लिए अगर आपको कोई बाइक चाहिए तो N160 makes much more sense. लेकिन अगर आपको एन एस का लुक ज़्यादा पसंद है, थोड़ा सा हायर एंड परफॉर्मेंस आप ज़्यादा चाहते हैं, then you can go for the NS160। आप हमें कमेंट से बताइए कि आप इन दोनों में से कौन सी बाइक खरीदना चाहेंगे। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, GearFliQ को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे ही एक कंपैरिजन वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।